आज से ठीक चार साल पहले 2019 में एक फिल्म के बारे में काफ़ी शोर हो रहा था क्योंकि इंडिया की तरफ से इसको ऑस्कर में भेजा गया था। फिल्म का नाम जलीकट्टू, यूनिक सिनेमैटिक Experience जिसको रिपीट करना बॉलीवुड तो छोड़ो हॉलीवुड के भी बस के बाहर वाली बात है। जितना डिफरेंट फिल्म का सब्जेक्ट था उससे भी ज़्यादा इंप्रेसिव इसका प्रेजेंटेशन था। ऐसे सीन्स जो लाइफ में दोबारा शायद कभी देखने को ना मिले। तब ऑस्कर तो नहीं मिला लेकिन इंडियन ऑडियंस को एक जीनियस डायरेक्टर के बारे में पता जरूर लग गया, Lijo Jose Pellissery. अगर हॉलीवुड के पास क्रिस्टोफर नोलन है जो थिएटर के अंदर फिल्म नहीं दूसरी दुनिया के दरवाजे खोल देते हैं, तो भैया इंडियन सिनेमा के पास एलजेपी है जो दो तीन घंटे के लिए आपको इसी दुनिया में एलियन जैसा फील करा सकते हैं। जलीकट्टू हो या फिर चुरुली, इनकी फिल्म जिसने देखी उसके लिए गाना एकदम फिट बैठता है, मैं तो नहीं हूँ इंसानों में। तो सर क्या आप भी एलियन बनने के लिए तैयार हैं? मेरा मतलब एलजेपी की नई लेटेस्ट फिल्म के बारे में सुनना चाहते हो या नहीं? malaikottai vaaliban जितना पावरफुल फिल्म का नाम सुनने में लग रहा है, यकीन करो आंखों से जो देखोगे वो इससे भी ज्यादा खतरनाक होगा। यहाँ पे एक छोटी सी वार्निंग देना जरूरी है, ये फिल्म हर किसी के लिए नहीं है सर। दिमाग लगाने में अगर आपको मजा आता है तो ढाई घंटे जैकपॉट लग गया आपका। But simple easy and entertainment वाला सिनेमा आपका फेवरेट है जिसमें सब कुछ प्लेट पे रख के सर्व कर दिया जाए, तो इस फिल्म से दूर रहो आप, ओके? तो भाई फिल्म की कहानी नेचर की थियरी पे बेस्ड है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, माने ऊपर बैठा जो इस दुनिया को चलाता है वो हमेशा ताकतवर का साथ देगा। अपनी फिल्म में भी एक ऐसा चैंपियन है जो गांव-गांव जाके बड़े-बड़े वॉरियर्स को खत्म कर देता है, फिनिश। अरे सर गंजा करके गधे पे घुमाते हैं लूजर को। अब इसको कॉन्फिडेंस बोलो या फिर डेस्टिनी, अपने चैंपियन का फाइनल मैच एक इंटरनेशनल आर्मी के रूलर के खिलाफ है। इनडायरेक्टली मैं बोल रही हूँ एक वर्सेस एक हजार और सारे के सारे फुल ऑफ गन्स एंड तलवार। अब बोलो नेचर किसकी हेल्प करेगा, वो जो फिट है या फिर जिसका नंबर ज्यादा है उसकी। वैसे एक सीक्रेट ट्विस्ट मैं आपको बताना भूल गई हूँ, इस मैच में सिर्फ इंसान नहीं लड़ रहे हैं, एक सांप का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। कमाल की बात जानते हैं, ये कोई नॉर्मल सांप नहीं है, वो इच्छाधारी नाग के बारे में सुना है, ये इंसान का रूप लेके आया है, जहर भी अनलिमिटेड है। और बताने की जरूरत शायद आपको पड़नी नहीं चाहिए, सांप वर्सेस चैंपियन वर्सेस आर्मी, इन तीनों में से कोई एक ही जीत सकता है, बाकी दोनों का रिजल्ट वही सेम डेड एंड। अभी से सर में दर्द होने लगा क्या? अभी तो एक परसेंट भी नहीं बताया मैंने आपको। इस फिल्म का सब्जेक्ट जितना सुनने में डिफरेंट लग रहा है, उसका प्रेजेंटेशन उससे भी ज्यादा यूनिक और इंटरेस्टिंग है। आज से पहले इंडियन सिनेमा में ऐसा कुछ नहीं देखा होगा आपने, I promise. LJP की स्टोरी टेलिंग एक अलग ही लेवल का एडवेंचर है, जैसे जंगल में घूम रहे हो आप, किस साइड से कौन सा जानवर निकल आए, नो आइडिया। एकदम अनप्रिडिक्टेबल सिनेमा बनाया है जिसके नेक्स्ट सीन में क्या-क्या हो सकता है और कैसे कैसे हो सकता है आप सोच भी नहीं सकते। आजकल फैशन है ना मास सिनेमा का, जिस फिल्म इंडस्ट्री को उठा के देख लो हर कोई गन्स और वेपन्स के दम पर सिनेमा को फेस्टिवल बनाना चाहता है। mohanlal सर की ये फिल्म डिफरेंट इसलिए है क्योंकि ये मास को क्लास में बदलने की कोशिश करती है with never seen before action style. Film में जो फेस ऑफ मैचेस होते हैं उसमें कुछ अजीब तरीके के मूव्स दिखाए जाते हैं इन स्लो मोशन, वहां पे आपका मुंह खुला रह जाएगा।
बाद में एक बड़ा सरप्राइज भी है जिसको आप नॉर्मल भाषा में मशीन गन्स का बाप भी बोल सकते हो। अनइमेजिनेबल सीन क्रिएट किया है वहाँ पे। और हर बार की तरह एलजेपी की मूवीज की जो बैकबोन होती है, रीढ़ की हड्डी मतलब बैकग्राउंड म्यूजिक, वो इस फिल्म का लेवल नेक्स्ट लेवल पे पहुंचा देता है। ये चीज याद है आपको, कभी सोचा था पूरी फिल्म का फील बदल सकता है ये? इवन नॉर्मल सी फ्लूट, बांसुरी का इस्तेमाल परफेक्ट है, सांप वाली बीन भी है। स्पेशली जब ये सब कुछ कानों में तब पड़े जब आंखों के सामने एकदम अंधेरा है, तब सुंदर सी रात भी डरावनी लगने लगती है। क्रिएटिविटी पावर। बाकी डायरेक्टर्स को जरूरत पड़ती होगी बड़े बड़े सेट्स की, हैवी महंगे बजट की, लेकिन चारों तरफ रेगिस्तान और बीच में एक बैलगाड़ी, फिर भी सिनेमा नेक्स्ट लेवल। बस यही चीज malaikottai vaaliban को बाकी मूवी से अलग एक एक्सपीरियंस में बदल देती है। आपको सच में लगेगा कि 100-200 साल पीछे चले गए हो टाइम में। अब दिक्कत यह है क्योंकि फिल्म नॉर्मल से अलग है, इसीलिए 90% ऑडियंस शायद इसको अप्रिशिएट नहीं कर पाएगी, लेकिन बाकी 10% लोग लाइफ टाइम इसको याद रखेंगे। तो यार मेरी तरफ से फिल्म को 5 में से पूरे 4 स्टार्स मिलेंगे। पहला डिफरेंट सब्जेक्ट हटके सोचा है, दूसरा जीनियस डायरेक्शन, ये सीन देखो समझ रहे हो क्या बोल रही हूँ मैं, तीसरा हॉन्टिंग विजुअल्स और एबनॉर्मल म्यूजिक का डेडली कॉम्बिनेशन, और चौथा performances Mohanlal sir rules and Danish भाई शॉकिंग, फैन हो गई मैं। नेगेटिव्स में दो शिकायतें हैं। पहला, फिल्म की स्टोरी थोड़ी वीक है या फिर इनकम्प्लीट भी बोल सकते हो क्योंकि पार्ट 2 अनाउंस किया है। दूसरा, फिल्म मेकिंग थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, मुझे दिक्कत नहीं है, लेकिन सिनेमा फॉर एवरीवन होना चाहिए। एलजेपी सर थोड़ा सिंपल येट पावरफुल ट्राई करो ना प्लीज। ऐसी मूवीज और देखना चाहते हो तो मेरा ये वाला वीडियो ट्राई करके देखिए। बाकी थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.